हेलो, नमस्ते, आज़े हामी ले हरनु पढ़ने एनिमल को नाम हो, मस्कार डोमेस्टिका, जसलाई, कॉमनली हाउस फ्लाई पनी भन्छन, यो एनिमल हाम्रो लोकालिटी माँ खुब कॉमन, हाउस फ्लाई, जिंगा, साइनिटिफिक नेम मस्कार डोमेस्टिका, डायग्राम य यो इमेज हाउस फ्लाई को हो, बोडी इनियर को इलोंगेटेड, सिलिंडिकल करीपरिब जेहिंचा सेप मा, र यसमा आचाहें दीवटा विंग्स, वेरी क्लियर, यो विंग्स, ट्रांस्पारेंट र मेंब्रेनस, जुन फ्लाई परपस को लागी सुटेब, हाउस फ्लाई एक किसिम को फ्री लिभिंग, आक्टिव, डायर्नल इंसेक्ट हो, यो फ्लाईं इंसेक्ट उनाता बाइट गर देना, स्टिंग पनी गर देना, तरह कोने पनी कंसास परशन को लागी इसको प्रेजेंच टॉलेट गरना गार हो, यो इसको हैबिट हैबिटाट ले गरता हो, हाउस फ्लाई को क्लासिफिकेशन हे राम पहला, मसका डोमेस्टिका फाइलम और्थ्रोपोडा को मेंबर हो, और्थ्रोपोडा अंतरगात आँछन, एनिमल्स हैभिं ज्वाइंटेड लेक्स, सेग्मेंटेड बाडी, क्लास इंसेक्टा, जसमा आउने एनिमल्स हरो, और्थ टू पियर ऑफ्विंग्स, हाउस फ्लाई को और्डर, और्डर दिप्टेरा हो, दिप्टेरा हों 대박, टेरा को मीनि हो, विंग, विंग भिंग्स हो और्दिप्टेरा ौंटेरा अंतरगात राख्येग्स, जेनस, मसका, ऑस्पेसीज्बुमेस्टिका, soundtrack, थेहिसना मॉनीडा नेम मस्का डोमेस्टिका तर यसे लाई मस्का नेबूला पनी भंचन अबाउने यसको habitat and distribution it is the most common housefly found around human habitations जहां मानिस बस्चन यसको वरी परी निहरू खुब भेटांचन it is an active insect flying freely from one place to another you're very active flying insectos feeding upon human debris and decaying organic matters foro, mal, debris, waste materials it is diurnal in nature showing much activity during daytime it neither bites nor stings but its presence becomes intolerable to a conscious person it is harmful house paste that serves as a carrier of many germs यही वेशको habit यह harmful insect अंतर का ताँचन यसले थुप्रे किसम का जर्म सरु खैरी गर्दिंचन it has the habit of passing out fecal matters frequently that contain several microorganisms so frequent defecation वाला habit पनी देखिंचा housefly को frequent defecation usually before flight you fecal matter discharge गर्चन so frequent defecation housefly को habitat को समाद मा कुडा गर्ने हो हने human habitations को वरी परी मानिस भशने ठावरू को वरी परी खुब यटाऊचन रखास इन वेरी dirty and unpleasant places त्यो फोर ठावरू मा बढ़ी भशने गर्शन housefly cosmopolitan in distribution worldwide विश्चो को करीब करीब हरेक country जरू मा भेटिने अब आउने इसको morphology को समद्मा morphology मा हामी डिसकस करचाम shape size color apertures structures ती शपी को रहारू so morphology को दिस्टिकोन ले हरने हो भने यो इसको body elongated cylindrical and almost elliptical elongated cylindrical rounded outline बाला and almost elliptical elliptical बना ले करीब करीब oval elliptical in shape the adult fly is about five to eight millimeter long so एक centimeter पनी भाये नहों its dark gray body color of the body dark gray bears four longitudinal lines on the thorax and one black line on the abdomen body मा तीन अटाटी बीजन देकें चान head thorax abdomen head कस्तो तो यहां जुन image हामें हेरी राजम यो head को समद मा हो head almost semi circular head र इंटाइर body hairy जस्तो देखें चान यहां hair शरू bristles शरू थुप्रे इछन dense hair जुन semicircular head हो यहसको दुबै lateral upper side मा we are saying compound eye यो compound eye हो इने रुको remember insect शरू मा जुन compound eye भेटिंच तो union हो several simple eye को हम्रों आखा simple eye यसमा योटा lens योटा retina तर housefly र इंसेक्ट शरू को compound eye compound eye मा थुप्रे lenses जरू होंचन योटा compound eye housefly को योटा compound eye मा करीब-करीब चार हज्यार जाती different lenses जरू होंचन यो compound eye को minute observation surface मा हेरने हो हने थुप्रे small faucet शरू देखिर है यो शपई एक एक वोटा lens होंचन जो दुबै शाहिर मा compound eye देखिंच होना तो यहां बिच मा अपर साहिर मा oscilli पनी होंचन oscilli बने को simple eye तिने रू जस्ट presence रा absence light को detect गरने गरचन यहां एक जोरी antenna तो देखिंचा तरा antenna small three jointed only antenna पनी hairy sensory filler जस्टे structure. Mouth parts तलती रख यो mouth parts इनी हरू मा retractile हो खुम्चार राकने. So description माया लेखा से, head is small and semi-circular in outline lying at right angles to the long axis of the body कोफर जस्टे. It bears a pair of large compound eyes, a pair of short flexible three jointed antennae and sponging type of mouth parts. Sponging type कस्टो किसम को होला आप इनी हरू liquid food शगरने हिसाब ले, sponge जस्टो liquid food शगरने गरचन त्यो हिसाब को mouth parts इनी हरू मा देखिंचा. Such mouth parts are adapted to suck liquid fluid only. अब आउने, यसको औरू feature सरो. यहाँ जुन डाइग्राम देखिराया चा, examination मा द्रोग अरना सकने किसम को डाइग्राम होयो. यसमा head, anterior, thorax, middle, abdomen, posterior. So, यसको elongated body मा तीनोडा division very distinct, head, thorax, abdomen. Head मा, we see two dark compound eyes, large हो, ठूल हो. यहाँ एंटिना द्रोग श्यानो नहीं देखिंचा. Thorax, यसमा four longitudinal dark lines देखिराया चाहू. अनि थोराक संगा, जोरिएको three pairs of jointed legs तोलती रा, ventral side मा, यहाँ one pair of wings, membranous swing, यहाँ माथिती रहो. So, wings डॉर साली, legs, ventralी. यह four wing हो, अगारी पटी को. जुन posterior wing इन यहरू को, त्यों reduced होना. अनि त्यों हैल्टेयर भंचन दसलाई. हैल्टेयर इन यहरूमा, buzzing sound produce गरने काम गरशन. Four wing, flight को लागी सुटे बोलो. So, about the body division, first about thorax. Thorax consists of three segments, agarico prothorax, middle mesothorax, and posterior metathorax. It bears a pair of membranous wings dorsally, wings, flight को लागी सुटेब, and three pairs of jointed legs ventrali. The hind wings are greatly reduced to drumstick shaped structure, called haltears. Haltears produce buzzing sound. So, buzzing sound इन यहरूमा, haltears को, vibration बाटा, produce गरने करशन. The legs are densely covered with hairs. So, hairy legs. Now, posterior region, abdomen. Abdominal region, male को केश मा, eight segments, female मा, nine segments देखिएंच. So, यह यहुटा basic difference. Male को केश मा, posterior four segments बनावने हो genital pouch, accessory reproductive organs. तरह female को केश मा, यहां हुँचन OV-positor. योग गुरो, हामी यस डाइग्राम मा, तरलो डाइग्राम मा, clearly हरना सक्षों. You may see here, the posterior end of abdomen, यहां, elongated tubular structure. यहां हुँचन OV-positor. एग लहिं को लागी, sperm collection को लागी, यह useful structure developed भाय को देखिएंच. Female मा, male मा हुईन. अनि इन्हेर को mouth part, जुन head को तला पटी, त्यो contractile, foldable, मुड़ राखने, खुमचयायर राखने, अनि काम पड़े भने, फेर ही SLI बाहरा निगालचान. यहां हामी हेड राइग्राम उसको wings. 4 wings, membranus, functional, flight को लागी suitable, अनि hind wing, reduced, just like healthy air भंचन. Buzzing sound produce गरना लाइ. इन्हेर को head almost semi-circular, जासमा compound आई रा उसको anti नी देहिराय समाने. पुरे हेड, body, legs, यो सपे हेर्स ले कबर भायको. यहां हेर्स हरुमा इन्हेर जर्म्स टांसेर लाइ दिंचन, यहां हेर्स काम गर्षान. The abdomen is also covered with fine hairs. It consists of eight segments in male and nine in females. In male, the last four segments form genital pouch and accessory reproductive organs. While in female, they form a tubular retractile ovipositor, यह ovipositor एक laying को लागी tubular outgrowth. During copulation, the ovipositor is introduced into the genital pouch of male to receive sperms. Later, the ovipositor helps in laying the eggs. The females are slightly bigger than males. यहां हरी, male-female separate तश्वादिशन, sexual dimorphism पनी distinct देखिन चाए नियरुमा. आउन यह बा, life cycle. Housefly, free living, flying, terrestrial insect हो. यहां को life cycle मा, चारोटा distinct stages clear देखिन चाए. तिनियों होन, eggs, larva, pupa, adult. So, egg, larva, pupa, adult. यही चारोटा स्टे जरुशन. Adult housefly, mating गर्षन, on land. अनि जस्पची, fertilized female ले, fertilized egg लेगरने काम गर्षन. एग सरु, elongated, cylindrical, तरह minute, very small. यह को एक इंड अलिगती फराखिलो और को इंड अलिगती नैरो. So, one end of the egg, narrow, another end, broad. curved egg सरु, white color को र एगस को size यदी भन्ने होने, hardly 1 mm in length. एगस और को 24 hours मा, hatch गरने को. female egg, decaying organic matters मा, भित्र पटे, insert कराया रा, surface भंदा, करीब-करीब 12 mm बिलो, एग लेग को काम गर्षन. अनि इग सरु, within 24 hours, hatch गर्षन. So, very fast. एक बाटा, hatch गरे का लार्वा, शरुमा, मुश्किले 2 mm long, यो, white, elongated, segmented, worm-like creature. यो लार्वा, आपनो, lifetime मा, द्वी पल्टा मौल्टिं गर्षन. अनि यह सरी, तीनोटा, स्टेज देखिंचा. अनि वन्चाम, 3 in stars of larva in housefly. यो fully grown, 3rd in star larva हो. 3rd in star larva. जुन चाहें, करीब-करीब, 8-12 mm लामो. So, at the time of hatching, 2 mm. अनि पच्छी, about 12 mm गर्म्रो ग्रोथ देखांच लार्वा. यो feeding stage हो. अनि यो पूरे development मा, करीब-करी 5-14 दिन जती लाग्षन. अनि तेस पच्छी, larva changes into pupa. लार्वा को body shrink गर्चन. यो अब नन-feeding stage हो. अनि यसले आपनो वड़ी-पड़ी योटा कडा-क्होल बनाऊचन. यो कडा-क्होल लाई भांचन puparium. यो protective covering हो. कोकुन जसताई. यहाँ puparium जस्वित्र pupa develop गर्षन. अनि पछी यो pupa, हैच गरे रा, puparium बातन इसकंचन, रा, adult मा परिणात वंचन. Newly formed adult, जन puparium बातन इसकंचन, तेसले वंचन, इमागो. Newly formed adult, इमागो. यो इमागो अर्को 24-hour मा. So, within a day, यो sexually mature होना जान चन, अनि तेस्वची फेरी एग लेंग वाला काम शुरू होंच. So, यो adult, adult को life span भनचन, मुश्केल ले 20-25 दिन. यह सरी, पूरे लाइप साइकल मा जून चारवटा स्टेजे सरू देखेंच. ती स्टेजे सरू मद्धे, adult feeding stage हो, larva feeding stage हो, जब की एग अनि pupa non feeding stage. आउने अबर लाइप साइकल को description हेरने. Houseflies are terrestrial leading a free living life. The breeding takes place from June to October. Their life cycle shows four distinct stages, egg, larva, pupa and adult. First, let us see about copulation, meeting, union or pairing. The pairing of male and female takes place on ground. It lasts for a few minutes. The male sits on the back of female. To receive spermatozoa, the female inserts its ovipositor into the genital pouch of the male. So, previous diagram, मा हम लेडे साजगारे को, ovipositor, जुन चाही female ले injured गराउने हो, male को genital pouch मा अनि sperm receive गरने. So, pairing land में हुंचन, अनि यसे लाइ copulation मुंचन. अवाउने एग लेंग After six to eight days of copulation, करिकरिव लेक, female starts laying fertilized eggs on any kind of decaying organic matters, कुहे कुपदार्थमा, such as cow dung, horse manure , human fishes , decomposing fruits and vegetables, seeds, grasses, etc. The eggs are deposited in cluster by the ovipositor about 12 mm below the surface of organic debris. So, surface मा दिजनन, ovipositor लाइ भित्र इंजर गराउने, surface मंदा करिव करिव, egg centimeter, 12 mm, भित्र गयरा एग लेंग को काम गराउने, where eggs get protection, darkness, warmth and moisture to develop. So, suitable condition मा, eggs develop गर्षन. Each fly lays about 500 to 600 eggs, 500 to 600 eggs, in 5 to 6 batches, each of 100 to 125 eggs in one season. करिव करिव, योटा बैच मा, 1,1,1 पचिश वाटा एग सरू दिने गर्षन. So, large number of eggs, produced by adult female. आउने, eggs को समाद मा के साता. Eggs are small, white and elongated. लाम्चो तेखिंचा, measuring about 1 mm in length. एग दमी स्यान हो. One end of the egg is slightly broader than the other. Each egg bears two dorsal longitudinal curved thickness, marking शरू हूंचान. The eggs hatch into larvae, in about 8 to 24 hours. बने को, within a day. 24 hours. एक बाट लार्वा निसकान चाना. अनि larva, larvae are elongated, cylindrical, legless and headless. टहुको पनी चाहिना, खुटा पनी चाहिना. Popularly known as maggots. लार्वा को नाम, maggot larva. Its soft white body, is about 2 mm long. At the time of hatching, hatching को पे लामा, करीकडी 2 mm long देखिंचा. सेतु कलर को larva, with 13 segments. The anterior narrow end bears, the ventral mouth. अगरितिर माथ देखिंचा. Feeding stage रियो. Thus, it is a feeding stage. The larvae mouths twice. रिपल्ट माओ टिशंचान. Change of skin. Thus, shows three distinct stages or in starts. The larval development completes in about 5 to 14 days. पांश देखि 14 जन. करीब-करीब 2 hafta यति. During which, the first instar larva develops into a creamy white, cream color को शेतो, 8 to 12 mm long third instar larva. यो जन fully grown larva हो, यो third instar larva हो, the full grown larva looks for a drier area and changes into pupa. Now, about pupa. The body of larva shrinks and becomes battle shaped. The skin becomes dark brown and forms a protective case around it. Protective covering. आपनु बोरी कवरी परी. यसी covering लाइ भंचन. पुपल केश और पुपारियम. The pupa is non-feeling stage, having no mouth or anus. पुपा मा फिलिंग देखि देना. पुपा मा मौथ पनी चहिना एनस पनी चहिना. यो तो जस रस्टिंग सेज भायो. It respires through two pairs of spiracles. पुआर भंचन. रस्पिरिशन को लाइ. In about three to ten days, pupa changes into adult. So, pupa बोला stage, श्यानो नहो. तीन देखि दस दिन. Adult. The newly hatched adult is called imago. बर्खर, form भयका, adult-like imago. It is colorless with small delicate wings. As the wings dry, it starts flying and soon, the normal color is a ten. It becomes sexually mature within 24 hours. So, development यहाँ fast. The female copulates and starts laying eggs. The adult flies live for 20 to 25 days. 20-25 दिन. Adult fly को लाइस्वान. इसको habit-habit डाट लाइ समझीने हो भने. यह घरी-घरी घुमने, flying insect हो, active insect हो. आनि यहसले, phoro ठाउमा बसे रहा, फेरी, भोजन, पानी समा, जर्म शरुलाइल लाइजीने. So, a good vector. यहसले, पुर्याओने damage केके होना सक्षाम, त्यो यहां आमी डिसक्षगरना सक्षूम. They serve as the most important mechanical vectors, just like carrier पनी हांचन, and contaminate food and water. घोजन, रपानिलाइ, प्रदुसित बनाउने काम गरिरांचन. They carry the germs of various diseases, like typhoid, cholera, diarrhea, dysentery. यहता किसम का disease हरुको, germs यहां प्रदुसित बनाउने काम गरशन. अनि यहुटा अड़को habit पनी सम्झे राखने, Frequent Dification. अनि दिशार्ज गरिनाँ थांठाउमा, तिसमा विभिन जर्म सरो, Bacteria, Viruses अनि रहुँँचन. यहां रोकका जर्म नाइ फैलाउने काम खुब योगदान पुरियाउने, Housefly. So, अनि अनिनो को चाहरी आणे था, कांट्रोल को लागी, दुए वटा खास step सरूचन, दिस्ट्रक्शन अव फ्लाइज, फिनिज गरनु परने, प्रिवेंचन फ्रॉम ब्रिदिंग, यो प्रिवेंटी मेजर भायो, प्रिवेंचन फ्रॉम ब्रिदिंग, ब्रिदिंग गरने, स्टेबल ठाउ रहे न भने, इनिर को पॉबलेशन आप स मारीसर प्रिवेंचन फ्लाइज, यो उ प्रिवेंटी को ऒरैगा रह्योगि, प्रिवेंटी, फ्लित रॉम पॉबलाधियान, फ्यूमेज, जाव प्रॉम ब्रिवेंटी न Stop War Fin. किल गड़ना सकींचा और को यह उटा उपाय हो फ्यूमिगेशन धुमागरावने नीम को पातर हुलाई यदि धुमागरावने काम्मा प्रियो गड़ने हो तियो तेसले पनी हाउस फ्लाई जारू मरना जांचान। अब आउने प्रिवेंशन अफ ब्रीधिंग यू हाउस फ्लाई को ब्रीधिंग कुलागी सुटेबल ठाउं कुंत अब दिकाइं और गानिक मैटर्स। यह ता किसम को ठाउं यादी भायन भने इन वले एक ले गरन पावदेनन अनी पॉपलेशन स्वथ घटे राजांचान। one step by covering garbage dung etc., by keeping the house clean, all the debris and windows, proper netting of doors and windows , keeping food in flyproof places, भोजन लाई पनी कंटामिनेशन वरटा बचाओने हिसाब ले , हाउसफ्लाई वरटा बचाओन उपर ने द्रिंकिंग वाट वाटा शुद बी प्रोटेक्टेड फ्रोम फ्लाई त्यों पनी कभर गर राखने उपर ने housefly को population control गरने, housefly लाइ destroy गरने, इनिहरुको damage लाइ एहरे पची, housefly harmful पेश्ठो भनना सक्छी चाँ यसरी housefly को systemic position, habitat distribution, उसको morphology एग्स्टर्नल फीचर रा उसको life cycle का different phases रो हमीं discuss गरना सक्छाँ आजलाई यतिने आउने वीडियो माँ छीटे फेटावला धन्यवाद